हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल Market Gyan में। आज के हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं एनएचपीसी के बारे में। एनएचपीसी में अगर आप देखते हो तो यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें हो रही हैं जो कि इस स्टॉक को एक अच्छा ऑप्शन भी बता रही है। बहुत सारे एनालिस्ट हैं जो कि इस टाइम पर इसको रिकमेंड भी कर रहे हैं और बजट का भी टाइम है, तो जिस अकॉर्डिंग सरकार का इनिशिएटिव रिन्यूएबल एनर्जी और पावर शेयर पर ज़्यादा है, तो उसी अकॉर्डिंग ये स्टॉक एक अच्छी कॉल भी इस टाइम पर बन रहा है। तो क्या कुछ चीज़ें हैं वो हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। लास्ट के दो मिनट में बात करेंगे दो ऐसे स्टॉक के बारे में जो कि आपको कॉर्पोरेट एक्शन भी दिखाने वाले हैं। वीडियो को एंड तक आप जरूर देखिए सो that सारी चीज़ें आपको अच्छे से समझ में आ जाए। चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो सब्सक्राइब जरूर करिएगा। वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो प्लीज़ एक लाइक जरूर कर दीजिएगा। देखो एनएचपीसी की आज की क्लोजिंग आपको नेगेटिव देखने को मिलेगी। लगभग दो परसेंट की गिरावट के साथ शेयर एक सौ तेरह रुपये अड़सठ पैसे पर क्लोजिंग देते हुए नजर आया। आज के दिन शेयर ने जो अपना हाई बनाया वो बनाया एक सौ सत्रह रुपये का और एक सौ तेरह रुपये का लो था और अपने लोएस्ट पॉइंट की तरफ ही आज के दिन यहाँ पर क्लोजिंग देखने को मिली है। ओवरऑल मार्केट भी अगर आप यहाँ पर देखते हो तो एट पार की ही क्लोजिंग देते हुए नजर आया है और इसी वजह से अगर आप यहाँ पर देखोगे तो चीज़ें कुछ नेगेटिव जरूर देखने को मिली है कुछ स्टॉक्स में। कल मार्केट बंद रहेगा तो अगर आप यहाँ पर देखोगे तो चीज़ें कुछ इसी टाइप की निकल कर आ रही हैं। इसके रिटर्न्स के बारे में बात करें तो यहाँ पर आप देखोगे तो पिछले एक महीने में लगभग बारह परसेंट के रिटर्न्स हैं और पिछले छः महीने में सत्तावन परसेंट, वाई टी डी रिटर्न्स है सेवेंटी वन परसेंट और एक साल के रिटर्न्स हैं वन फोर्टी सिक्स परसेंट। वहीं पाँच साल में इसने अपने इन्वेस्टर्स को अच्छे खासे रिटर्न्स दिए लगभग चार सौ परसेंट के। यानी कि ओवरऑल हर एक टाइम फ्रेम में इसके जो रिटर्न प्रोफाइल है वो एक अच्छी रिटर्न प्रोफाइल नज़र आ रही है। एक ओवरऑल अगर हम इसको जैसे एनालिस्ट कवर करते हैं तो उसमें अगर आप देखते हो तो मीडियन टारगेट कितना निकल के आ रहा है नाइन्टी फाइव का, लोएस्ट टारगेट निकल कर आ रहा है सिक्सटी थ्री का, हाईएस्ट टारगेट निकल कर आ रहा है वन ट्वेंटी सिक्स का। ये पिछले एक साल की जो कवरेज होती है उसके अकॉर्डिंग आपको ये देखने को मिलता है, जिसमें आपको बाइंग और सेलिंग वगैरह ये सारी चीज़ें आपको देखने को मिल जाती हैं। एक बार ही अगर हम इसके पीयर्स के साथ कंपेयर करें तो वहाँ भी चीज़ें आपको अच्छे से समझ में आएंगी। जैसे कि टाटा पावर आज आधे परसेंट की गिरावट दिखाई, जेएसडब्ल्यू में लगभग पौने दो परसेंट की गिरावट। वहीं अगर आप यहाँ पर देखोगे तो और भी अब यहाँ पर जो ऑडिटर रिपोर्ट है वो पूरी यहाँ पर मेंशन कर दी है। जो इस नोटिस में आप देखोगे तो सबसे पहली चीज़ आपको देखने को मिलेगी appointment of cost auditor for the financial year two thousand twenty four twenty five.
अब यहाँ पे जो दो चीज़ें मेंशन करी गई हैं, नेम ऑफ द फर्म, जिसमें नौ टोटल नाम है जो कि मेंशन करे गए हैं, और फिर है एक तरफ allocation of power stations. Different different यहाँ पर जो कॉस्ट ऑडिटर्स हैं वो हैं और उनको अलग-अलग पावर स्टेशन असाइन करे गए हैं, जैसे कि Sanjay Gupta and associate Delhi, फिर Chandra Badwa and company Delhi, Balwinder and associate Mohali. ऐसे ही आप यहाँ पर इनके पावर स्टेशंस के नाम देख पा रहे होगे। जो मेन चीज़ निकल कर आ रही है वो ये है कि अगर आप इस नोटिस को पूरी तरीके से देखते हो तो एक चीज़ और देखने को मिलती है, जहाँ पर इन ऑडिटर्स की पूरी डिटेल आपको इस नोटिस में देखने को मिल जाएगी। इससे ये भी पता चलता है कि पूरी तरीके से जितनी भी ट्रांसपेरेंसी है वो रखी जाती है और हर चीज़ जो है वो शेयर होल्डर को पूरी तरीके से इन्फॉर्म करी जाती है। फिर भी अगर आप इन सारी चीज़ों को इग्नोर करके ऐसे ही इन्वेस्टमेंट करते हो तो फिर आपको आने वाले टाइम में देखने दिक्कत देखने को पड़ती है। अदरवाइज़ अगर आप पूरी डिटेल जिस भी कंपनी में इन्वेस्टमेंट आप करते हो उसके बारे में रखते हो तो मेरे ख्याल से ऐसी कोई भी दिक्कत आने वाले टाइम में आपको देखने को नहीं मिलेगी। यह हाल ही में एक और नोटिस जो है वो एनएचपीसी की तरफ से देखने को मिला था, जिसमें intimation under the regulation eight two of SEBI, जिसमें अगर आप देखते हो तो इन्होंने बात करी गई थी code of practice and procedure for fair disclosure, यानी कि जो इनसाइडर ट्रेडिंग है उसके बारे में यहाँ पर बात करी गई थी। और ये प्राइस सेंसिटिव इंफॉर्मेशन जो रहे इनकी वो 11 जुलाई से as approved by board of director, और मीटिंग भी आपको यहाँ पर देखने को मिल रही है। यानी कि पूरी तरीके से ट्रांसपेरेंसी मेंशन करी जाती है और ये सारी चीज़ें आपको ज़रूर देखनी चाहिए। ज़रूरी नहीं आप वीडियोस के थ्रू ही देखो, आप बहुत सारी ऐप्स वगैरह भी यूज़ कर सकते हो जहाँ पे पूरी तरीके से इन्फॉर्मेशन जो है मेंशन करी जाती है। बात करें अगर हम यहाँ पे इसके टारगेट के बारे में तो वन थर्टी रुपीज़ का टारगेट जो है वो आपको देखने को मिल रहा है और ये टारगेट आईसीआईसीआई डायरेक्ट की तरफ से आपको दिया गया है, यानी कि एक अच्छी खासी रेप्यूटेड ब्रोकरेज हाउस की तरफ से एनएचपीसी को कवर किया गया है। एक सौ बत्तीस रुपये के टारगेट है। यहाँ पर अगर आप आगे देखते हो तो स्टॉप लॉस मेंटेन करने की भी सलाह दी जा रही है। आप यहाँ पर एक सौ दो रुपये का स्टॉप लॉस मेंटेन करके चल सकते हो और तीन महीने की जो टाइम फ्रेम है वो पूरी तरीके से यहाँ पर मेंशन करी गई है कि तीन महीने तक अगर आप इसमें होल्डिंग्स अपनी बनाए रखते हो और बाइंग रेंज जो है वो आपकी 110 से 115 की रहती है, तो करीबन यहाँ से आप 17-18% के रिटर्न्स आने वाले दो से तीन महीने के अंदर अंदर देखकर चल सकते हो। यानी कि शॉर्ट टर्म की एक अच्छी कॉल जो है वो नज़र आ रही है। आने वाले टाइम में बजट भी है तेईस जुलाई को, सो that वहाँ से भी आपको सारी चीज़ें पता चल जाएगी कि इस सेक्टर के लिए सरकार कितना ज़्यादा एग्रेसिवली काम कर रही है। तो अब यहाँ पर हम बात करते हैं दो स्टॉक के बारे में जो कि आपको कॉर्पोरेट एक्शन दिखाने वाले हैं। रुपए के आसपास का शेयर है और जब से इसमें कॉर्पोरेट एक्शन का अनाउंसमेंट हुआ है तब से अगर आप देखते हो तो मोमेंटम बना हुआ है। इनकी बोर्ड मीटिंग थी सेकेंड ऑफ जुलाई को, उसके बाद जो है वो यहाँ पर वन रेशियो वन का बोनस जो है वो अनाउंस कर दिया है कि अपने शेयर होल्डर्स को ये वन रेशियो वन का बोनस जो है वो देने जा रहे हैं। लेकिन अभी तक अगर आप देखते हो तो जो एक्स डेट है उसके बारे में अनाउंस नहीं किया है। तो एक्स डेट अभी नहीं बताई गई है, शायद जब रिजल्ट आएगा उसमें भी बता दी जाएगी या उससे पहले बता दी जाए, तो वो सारी चीज़ें तो जब आएगी तो मैं आपके साथ शेयर करूंगा। लेकिन ये इसमें पक्का कर दिया है कि अपने इन्वेस्टर को वन रेशियो वन का जो बोनस है वो देने वाले हैं। अब बात करते हैं एक ऐसे स्टॉक के बारे में जो कि आपको डिविडेंड देने वाला है। कंपनी का नाम है एच ई जी लिमिटेड। ये भी लगभग सेम प्राइस का स्टॉक है जो सी डी एस एल है। इसके रिटर्न्स अच्छे बने हैं और अगर आप देखते हो तो रिटर्न प्रोफाइलिंग इसकी काफ़ी ज़्यादा इंप्रेसिव है। इसमें जो डिविडेंड मिलने वाला है वो एक अच्छा डिविडेंड है, लगभग साढ़े बाईस रुपये का डिविडेंड है। और यहाँ पर एक्स डेट आप देखो पाओगे तो 31 जुलाई 2024, ठीक है। तो 31 जुलाई से पहले पहले अगर आपने इसमें बाइंग कर ली तो डेफिनेटली आपको भी साढ़े बाईस रुपये का जो डिविडेंड है वो मिल जाएगा नंबर ऑफ़ शेयर्स के हिसाब से। कमेंट में आप बताइए इन दोनों स्टॉक में से क्या आप इन्वेस्टमेंट करना चाहोगे या फिर नहीं। बाकी सारी चीज़ें हम लोग डिस्कस कर चुके हैं। फिलहाल वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करिएगा, चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए, आपके पास टाइमली नोटिफिकेशंस वीडियोस की मिलती रहे।